जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गणेश चतुर्थी साल 2021 में कब मनाई जाएगी और इसकी पूजा का व स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और इस दिन चंद्र दर्शन से बचने का समय क्या रहेगा। इसके अलावा हम जानेंगे गणेश चतुर्थी की पूजा विधि व स्थापना विधि के बारे में और साथ ही साथ हम बताएंगे कि आपको गणेश चतुर्थी के दिन भूल कर भी कौन सी पांच गलतियां नहीं करनी चाहिए, अन्यथा गणेश भगवान नाराज हो सकते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, गणेश चतुर्थी का पर्व पूरे देश में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी का पर्व भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस गणेश चतुर्थी को भगवान गणेश जी की जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। इसलिए यह चतुर्थी साल भर की सभी चतुर्थी तिथियों में से सबसे खास मानी जाती है। गणेश चतुर्थी का उत्सव लगभग 10 दिनों तक चलता है, जिस कारण इसे गणेश महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, गणेश चतुर्थी से गणेश जी का उत्सव गणपति प्रतिमा की स्थापना करके उनकी पूजा से आरंभ होता है। घर में रखकर अनंत चतुर्दशी के दिन बप्पा की विदाई की जाती है। गणेश विसर्जन के साथ ही गणेश महोत्सव की समाप्ति होती है। इस पर्व में लोग अपनी इच्छा के अनुसार 5, 7 या 10 दिन तक अपने घरों में बप्पा को विराजमान करते हैं। आपको बता दें कि गणेश चतुर्थी के पर्व में यश, सम्मान, समृद्धि और सुख के लिए गणेश जी की पूजा की जाती है। विघ्नहर्ता गणेश जी का विधि विधान और पूरे मन से किया गया पूजन मनचाहा फल प्रदान करता है। दोस्तों, गणेश जी का जन्म मध्याह्न काल में स्वाति नक्षत्र और सिग्न लग्न में हुआ था, इसीलिए गणेश चतुर्थी के दिन मध्याह्न काल यानी दोपहर के समय भगवान गणेश जी की पूजा करना सबसे शुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस पर्व में मध्याह्न के समय की मध्याह्न व्यापिनी चतुर्थी तिथि ली जाती है। चलिए अब बात करते हैं गणेश चतुर्थी की पूजा विधि व स्थापना विधि के बारे में। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर भगवान गणेश जी की प्रतिमा बनाएं या घर लाएं। इस दिन ढोल बाजे के साथ लोग गणेश जी को अपने घर लाते हैं।
दोस्तों, गणेश जी को विराजमान करने से पहले उस जगह को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। फिर कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं। चार हल्दी की गांठ रखें, एक मुट्ठी अक्षत रखें। फिर इस पर लकड़ी की चौकी या पटा रखें और इस पर लाल या केसरिया या फिर पीले रंग का वस्त्र बिछाएं और रंगोली, फूल, आम के पत्ते या अन्य सामग्री से उस स्थान को सजाएं। इसके बाद कलश की स्थापना करें। एक अष्टदल कमल बनाएं और कलश में मौली बांधें और कलश में कुमकुम से स्वास्तिक बना लें और इसके ऊपर एक मौली बांधकर नारियल रख दें। फिर कलश को आप गणपति के दाईं ओर स्थापित कर दें और बाईं ओर एक बड़ा सा दीपक जला दें। आप चाहें तो इसे दस दिनों तक अखंड ज्योत की तरह जला सकते हैं या फिर पूजा के दौरान ही जलाएं। इसके बाद चौकी पर गणेश जी की स्थापना करें। तत्पश्चात आप गणेश जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। आप गणेश जी को सिंदूर और दूर्वा चढ़ाकर विधि विधान से पूजा करें और दक्षिणा अर्पित करने के बाद लड्डुओं का भोग लगाया जाता है। तत्पश्चात गणेश जी का पूजन सायंकाल के समय करके गणेश चतुर्थी की कथा या गणेश चालीसा व गणेश आरती करनी चाहिए। पूजा के पश्चात दृष्टि नीची रखते हुए चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा के दर्शन नहीं करने चाहिए। इसके बाद ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन्हें दान दक्षिणा देनी चाहिए। दोस्तों, हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार गणेश चतुर्थी से अगले दस दिनों तक भगवान गणेश अपने भक्तों के बीच में ही रहते हैं। इसीलिए गणेश चतुर्थी पर कई बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। चलिए जानते हैं कि गणेश चतुर्थी पर क्या करना अशुभ माना जाता है। आपको कौन सी गलती भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिन गलती से भी चंद्रमा के दर्शन नहीं करने चाहिए, लेकिन चंद्रमा को अर्घ दिए बिना गणेश चतुर्थी के व्रत का समापन न करें। आप नज़र को नीची रखकर ही चंद्रमा को अर्घ दें और यदि आपने भूलवश चंद्रमा के दर्शन भी कर लिए तो जमीन से एक पत्थर का टुकड़ा उठाकर पीछे की तरफ फेंक दें। दोस्तों, गणेश चतुर्थी की पूजा में किसी भी व्यक्ति को नीले और काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। आप पूजा में लाल, पीले या सफ़ेद रंग के कपड़े धारण करें। इसके अलावा गणेश जी की पूजा करते वक्त कभी तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ाने चाहिए, क्योंकि तुलसी ने गणेश जी को श्राप दिया था।
दोस्तों, आप गणेश जी की नई मूर्ति की ही स्थापना करके उनकी पूजा करें। जो पुरानी मूर्ति हो उसे विसर्जित कर दें, क्योंकि घर में गणेश जी की दो मूर्तियां भी नहीं रखनी चाहिए। और एक बात का ध्यान रखें कि भगवान गणेश जी की मूर्ति के पास अगर अंधेरा हो तो ऐसे में उनके दर्शन नहीं करने चाहिए, क्योंकि अंधेरे में भगवान की मूर्ति के दर्शन करना अशुभ माना जाता है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2021 में गणेश चतुर्थी का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि गणेश चतुर्थी 10 सितंबर 2021 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी और चतुर्थी तिथि की शुरुआत 10 सितंबर 2021 की प्रातःकाल बारह बजकर अट्ठारह मिनट पर होगी और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 10 सितंबर 2021 की रात को नौ बजकर सत्तावन मिनट पर हो जाएगी। और मध्याह्न काल गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग दो घंटा तीस मिनट की रहेगी। और वर्जित चंद्र दर्शन का समय सुबह नौ बजकर बारह मिनट से लेकर रात आठ बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि लगभग ग्यारह घंटा इकतालीस मिनट की रहेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।